सो, अब हम देखने वाला है 3.2 के बारे में। अब इसमें देखेंगे 3.2 का इंट्रोडक्शन देखेंगे, फिर उसके बाद में सारे के सारे क्वेश्चंस करेंगे। ये 3.2 में किस किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन देखते हैं, मतलब कॉन्सेप्ट देखें देखते हैं इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने का मेजर कॉन्सेप्ट क्या होगा। देखो अभी तक हमने देखा 3.1 के अंदर कि हमें एक इक्वेशन मिलती थी। फॉर एग्जांपल जैसे हमें इक्वेशन मिली टू एक्स प्लस में वाई इक्वल टू फाइव। इस इक्वेशन से हम इस इक्वेशन को बनाया किससे, एक स्टेटमेंट से, और इस इक्वेशन से हमने क्या बनाया, एक ग्राफ बनाया, ठीक है। अब यहाँ पे तो बात आ रही है ग्राफ तक हम पहुँच चुके थे, लेकिन यहाँ पे अब बात आएगी कि आप ग्राफ की हेल्प से, आपको सिर्फ ग्राफ बना के नहीं छोड़ना, आप ग्राफ की हेल्प से आपको क्या निकालना है, जो आपने एक्स और वाई जो लेट किए थे ना उनको फाइंड आउट करना है। और आपको पता है कि इस चैप्टर का नाम है पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन, तो यहाँ पे पेयर मिलेंगे आपको इक्वेशंस के। अब उन पेयर से क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल आपने एक ग्राफ बनाया, इस ये एक लीनियर इक्वेशन है जिससे आपने एक ग्राफ बनाया तो एक स्ट्रेट लाइन बनेगी, ये आपका वाई एक्सिस होता है और ये आपका एक्स एक्सिस होता है। फॉर एग्जाम्पल इससे आपके एक लाइन बनी इस तरीके से, मान लेते हैं, और दूसरी कोई इक्वेशन थी एक्स प्लस में three y equal to six, इससे जो आपने लाइन ड्रॉ की वो बनी कुछ इस तरीके से, और ये दोनों के दोनों लाइन एक दूसरे को किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या करती है, इंटरसेक्ट करती है, काटती हैं, और उसी पॉइंट की कोई, उस पॉइंट का कोई ना कोई तो एक क्या होगा, कोऑर्डिनेट होगा। मान लेते हैं उस पॉइंट इसको काटती है आपके टू कोमा थ्री पे कट करती है, ठीक है, जहां टू मतलब एक्स की वैल्यू, थ्री मतलब वाई की वैल्यू, ये टू मतलब एक्स की वैल्यू और थ्री मतलब वाई की वैल्यू। ये बात आपको याद रखनी है, ये आंसर है आपका। मतलब जो आपने लेट किया था इन इक्वेशंस में एक्स और वाई पुट करने के लिए, उसका आंसर है इंटरसेक्टिंग पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट तो एक्स की वैल्यू होगा, और इंटरसेक्टिंग पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट वाई की वैल्यू होगा, from these pair of the equations, linear pair of equations का। समझ में आ गई कि ग्राफ से हम कैसे जो हमने लेट किया था इस इक्वेशन को, इन इक्वेशंस को बनाने के लिए, जैसे हमने लेट किया था the cost of the apple, cost of the grapes, वो क्या होगा, वो आपका एक्स और वाई जहां जिस पॉइंट पे कट करेगा तो उसके कोऑर्डिनेट्स, एक्स का कोऑर्डिनेट एक्स की वैल्यू, वाई का कोऑर्डिनेट वाई की वैल्यू होगी। आई होप इतना थोड़ा थोड़ा आपको समझ आएगा, क्वेश्चन में जाएंगे इन डिटेल आपको समझ में आएगा। तो इतनी बात आपको समझ में आई। अब एक इंपॉर्टेंट चीज, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, एक चीज, कोई भी दो लाइन है, क्योंकि ये तो पेयर ऑफ इक्वेशन है, अगर मैं स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखूं तो कैसे लिखी जाएगी स्टैंडर्ड फॉर्म में लीनियर इक्वेशन को, हम लिखेंगे a x plus b y plus c, है ना? अब ए बी सी कुछ भी हो सकते हैं, इक्वल टू ज़ीरो, ये कॉफिशिएंट्स है और सी कांस्टेंट है, तो ये कुछ भी हो सकते हैं, one two three minus one two three कुछ भी हो सकते हैं ये, ठीक है। ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन है। दूसरी इक्वेशन को कैसे लिखूंगा, तो मैं कॉफिशिएंट्स को ही चेंज करता हूँ, ए वन बी वन और सी वन नाम देता हूँ। दूसरी के मैं कॉफिशिएंट्स को नाम दूंगा A two x plus B two y plus C two is equal to zero, क्योंकि एक्स और वाई तो एज इट इज रहेंगे सेम। तो ये कौन सी इक्वेशन होगी, ये आपकी सेकंड इक्वेशन होगी। अब क्या करना है, अब आप मुझे ये बताओ कि यहाँ पे आपकी दो स्ट्रेट लाइन बनेगी ग्राफ में, तो आप मुझे बताओ कि दो जो लाइन है वो कि-, क्या क्या मतलब कितने तरीके से वो आ सकती हैं। हो सकता है कि दोनों की दोनों जो लीनियर मतलब लीनियर पेयर बने या लाइन बने, वो दोनों की दोनों क्या हो, एक दूसरे को किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे कट करें, ठीक है, इंटरसेक्ट हो। तो इंटरसेक्ट होंगी तो इस पॉइंट पे क्या होगा, कितने सॉल्यूशंस होंगे ऐसी लाइन के जो एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट होगी, तो कितने सॉल्यूशन होंगे, वन सॉल्यूशन। हम बोल सकते हैं कि one solution will be there, एक सॉल्यूशन होगा ऐसी लाइन का, मतलब एक सॉल्यूशन आएगा यहाँ पे एक्स और वाई की फॉर्म में। क्लियर हुई बात? ओके। अब आप मुझे बताओ यहाँ पे इनको एक कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट। देखो कंसिस्टेंट का मतलब समझाता हूँ और इनकंसिस्टेंट का मतलब भी समझाता हूँ। कंसिस्टेंट का मतलब ये होता है कि जिन लाइन का, जिन पेयर ऑफ लाइन का क्या हो, कोई ना कोई एक वैल्यू हो, या फिर वो कहीं किसी ना किसी एक पॉइंट पे क्या करती हो, कट करती हो, इंटरसेक्ट करती हो। तो क्या ये, ए, कंसिस्टेंट लाइन है इस, इस कंडीशन में या इनकंसिस्टेंट है? तो ऑफ कोर्स ये कैसी है, कंसिस्टेंट है, कंसिस्टेंट पेयर है ये, ठीक है। तो कितना सॉल्यूशन आएगा अगर एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है तो वन सॉल्यूशन। कंसिस्टेंट होगी कि इनकंसिस्टेंट होगी, तो ऑफ कोर्स कंसिस्टेंट होंगी ये। तो पहली तो सिचुएशन हो सकती है कि किसी एक पॉइंट पे कट करे। दूसरी सिचुएशन देखते हैं कि और क्या हो सकता है। दूसरी कंडीशन हो सकती है कि ये किसी एक, किसी भी पॉइंट पे कट ना करे, ये भी तो हो सकता है, किसी भी पॉइंट पे कट ना करे। तो उस कंडीशन में वो कौन सी कंडीशन होगी, पहले तो ये देखते हैं। वो कंडीशन होगी अगर ये एक लाइन है, अगर ये दूसरी लाइन एक दूसरे के क्या हो, पैरेलल हो, कहीं पे भी कट ना करे, तो वो उस कंडीशन को बोलेंगे। इसमें कितने सॉल्यूशन होंगे ऐसी कंडीशन में, एक भी पॉइंट पे कट नहीं कर रहा तो नो सॉल्यूशन, या फिर नो सॉल्यूशन मतलब कोई भी सॉल्यूशन नहीं होगा। अब कोई भी सॉल्यूशन नहीं होगा तो ये कंसिस्टेंट होगा कि इनकंसिस्टेंट होगा, तो ऑफ कोर्स इनकंसिस्टेंट कंडीशन होगी, इनकंसिस्टेंट कंडीशन बोली जाएगी ये। तो नो सॉल्यूशन प्लस में इनकंसिस्टेंट कंडीशन है ये। उसके अलावा और क्या सिचुएशन हो सकती है दो लाइन की, एक तो मैंने बताया कि एक तो हो सकता है कि किसी एक पॉइंट पे कट कर सकते हैं, दूसरा बताया कि किसी भी पॉइंट पे कट ना करे, और तीसरी जो कंडीशन हो सकती है वो क्या हो सकती है, वो हो सकती है कि जो आपने लाइन बनी, पहली पहली जो इक्वेशन से लाइन बनी वो ये है, और दूसरी इक्वेशन से लाइन बनेगी वो इसके ऊपर ही क्या हो जाए, कोइंसाइड, मतलब कि इसके ऊपर ही आ जाए, मतलब इसको इन्फिनिटी पॉइंट पे टच करे, ठीक है ना, समझ पा रहे हो ना, कोइंसाइड कर जाए। तीन कंडीशन ही हो सकती हैं। तो यहाँ पे कितने सॉल्यूशंस हैं, मतलब आपसे मैं बोलूँ कि कितने पॉइंट पे कट कर रही है एक एक लाइन दूसरी लाइन को, तो आप बोल सकते हो इनफाइनाइट, इनफाइनाइट पॉइंट्स पे ये कट कर रही है, तो इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होंगे ऐसे कंडीशन में। तो ये आपका इनफाइनाइट सॉल्यूशन वाला कंडीशन होगा। क्या ये कंसिस्टेंट होगा कि इनकंसिस्टेंट होगा? तो मैंने बोला कि सॉल्यूशन है तो कंसिस्टेंट होता है, तो यहाँ पे ये क्या होगा, कंसिस्टेंट होगा। क्या होगा, कंसिस्टेंट होगा। अब समझ में आ गई कंसिस्टेंट का मतलब? कंसिस्टेंट का मतलब होता है कितने सॉल्यू कितने सॉल्यूशन, इनफाइनाइट सॉल्यूशन, कंसिस्टेंट की इनकंसिस्टेंट, ऑफ कोर्स कंसिस्टेंट। तो कंसिस्टेंट का मतलब है कि किसी भी पॉइंट पे कट करे, चाहे एक पॉइंट पे ही कट करे, उसको हम कंसिस्टेंट होना बोलते हैं। तो यहाँ पे ये कैसी कंडीशन में है, एक इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे अगर ये दोनों के दोनों एक पॉइंट पे आ रहे होंगे तो, ठीक है। तो दो जो लाइन बनेंगी इक्वेशन से, या तो वो एक दूसरे को एक पॉइंट पे कट कर रही होंगी, या वो पैरेलल होंगी, या फिर वो क्या होंगी, कोइंसाइड कर रही होंगी, एक लाइन के ऊपर दूसरी लाइन आ रही होगी। तो तीन कंडीशंस यहाँ पे पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन में हो सकती हैं। तो कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट और कितने सॉल्यूशन होंगे, इनमें हमें डिफरेंस पता चला। अब जो 3.2 के अंदर जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो यही पूछा जाएगा कि आपको एक पेयर दे देगा, पूछेगा कंसिस्टेंट है, इनकंसिस्टेंट है, कितने सॉल्यूशन है, बस यही पूछेगा आपसे, आपको दो इक्वेशन देके। अब अगर आपसे दो इक्वेशन देके कोई पूछे तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आप बोलोगे कि सबसे पहले हम ग्राफ बना के देखेंगे कि जो लाइन है वो कैसे बिहेव कर रही है। मैं आपसे बोलूँ नहीं, आपको लाइन बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप बिना ग्राफ बना बनाए भी पता कर सकते हो कि वो इंटरसेक्टिंग है वन पॉइंट पे या पैरेलल है या फिर कोइंसाइड है, बिना ग्राफ बनाए पता कर सकते हो। आप बोलोगे कैसे पता कर सकते हैं बिना ग्राफ बनाए, भाई बताओ। वो कर सकते हो इनके कॉफिशिएंट्स के रेशियो के अकॉर्डिंग। कैसे कॉफिशिएंट्स के रेशियो के अकॉर्डिंग, ध्यान से देखो इधर। अगर मैं आपसे बोलूं कि A one divided by A two equal है आपका, बिल्कुल इक्वल है किसके, B one divided by B two, और वो इक्वल है आपका C one divided by C two के। क्या बोला मैंने, A one B one C one, A two B two C two, इनका रेशियो तीनों का ही बराबर बराबर है। कौन है A one B one C one, equation के कॉफिशिएंट्स, ए वन ये और ए टू ये, बी वन ये और बी टू ये, सी वन ये और सी टू ये। आपको इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में ही लिखना है। अगर सी इधर लिखा हुआ है तो उठा के इधर लेके जाना है, इसमें भी इधर लेके जाना है सी टू को भी, तभी आपको रेशियो निकालना है।
अगर ये तीनों बराबर हैं तो कौन सी कंडीशन होगी पता है? ये आपको आँख बंद करके आपको लिखना है कि ये को इनसाइड वाली कंडीशन है। कौन सी कंडीशन है? को इनसाइड वाली, कि एक जो लाइन है वो दूसरी लाइन उसके ऊपर आ रही है, मतलब कि दोनों लाइन एक दूसरे की क्या आ रही है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ टाइम एक दूसरे को कट कर रही है, मतलब एक लाइन दूसरी लाइन को इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स पे कट कर रही है। तो कितने सॉल्यूशन होंगे? इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होंगे। सिर्फ ये देखना है कि उनका रेशियो बराबर हो, तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। दूसरा क्या है कि कंसिस्टेंट है कि इनकंसिस्टेंट है, तो ऑफकोर्स आपको बोल देना है कि ये कंसिस्टेंट है। बात आ गई समझ में। दूसरी कंडीशन, अगर मैं आपसे बोलूं कि A one divided by A two equal है B one divided by B two के, लेकिन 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 ये इक्वल नहीं है C one divided by C two के, तो ये कौन सी कंडीशन होगी बॉस? ये कंडीशन होगी पैरेलल वाली कंडीशन। कौन सी कंडीशन होगी ये? पैरेलल वाली कंडीशन की जो एक लाइन है वो दूसरी लाइन के क्या होगी? पैरेलल होगी। याद रखना है ये चीज। अगर आपके कोफिशिएंट ए और बी इक्वल है लेकिन सी इक्वल नहीं है, तो ये इसका मतलब है कि लाइन क्या है? पैरेलल है। तो यहाँ पे कितने सॉल्यूशन होंगे? नो सॉल्यूशन, कोई सॉल्यूशन नहीं होगा। याद रखना है ऐसे ही सिचुएशन का कोई सॉल्यूशन नहीं होता। क्या कंसिस्टेंट होगी, इनकंसिस्टेंट होगी? याद रखना है इनकंसिस्टेंट, याद रखना है ये कंडीशन इनकंसिस्टेंट होगा, मतलब कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, टच नहीं करेगा, इनकंसिस्टेंट कंडीशन होगी। उसके बाद तीसरी कंडीशन होती है जिसमें आपका A one divided by A two he equal नहीं होता B one divided by B two के और C one divided by C two के भी नहीं होगा। तो आप ए और बी को ही लेके देख सकते हो, सी तक पहुँचने की जरूरत नहीं है। अगर ऐसा है कि कुछ तीनों ही रेशियो बराबर नहीं है या स्टार्टिंग के दोनों रेशियो बराबर नहीं है, तो ये कंडीशन कौन सी आ गई? ये कंडीशन आ गई वन सॉल्यूशन वाली कंडीशन, मतलब एक पॉइंट पे, ओनली एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगे तो कितने सॉल्यूशन होंगे? Only one solution will be here. कितने सॉल्यूशन? ओनली एक सॉल्यूशन यहाँ पे होगा। ये कंसिस्टेंट होगा कि इनकंसिस्टेंट होगा? तो याद रखना है ये कंसिस्टेंट होगा। ये क्या होगा? कंसिस्टेंट होगा। तो इनकंसिस्टेंट सिर्फ किस कंडीशन में है? जिसमें पैरेलल है, जिसमें एक भी पॉइंट पे टच नहीं कर रहा है। तो आप रेशियोज को देख के, ए और बी और सी के रेशियोज को देख के आप बता सकते हो कि ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो कितने पॉइंट पे कर रहे हैं, कितने सॉल्यूशन है, कंसिस्टेंट है कि इनकंसिस्टेंट है। दैट इज इट. क्लियर हुई बात? सिर्फ और सिर्फ इनके कोफिशिएंट्स के रेशियोज को ही आप लिख के पता कर सकते हैं। अब हम देखते हैं, ये आपको बातें समझ में आ गई। अब यहाँ पे आपको ग्राफ बनाना आ गया, मेजर कॉन्सेप्ट आ गई। ये आपका ग्राफ पेपर होता है, आपको जैसा पता है। इसके अंदर आपको इजीली पता होगा कि कैसे चीज़ों को अरेंज किया जाता है। तो let's dive into the chapter. एक एक एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
बोला है बेटा यहाँ पे पहला क्वेश्चन में, पहले पहले क्वेश्चन में क्या बोला है? बोला है from the pair of the linear equation the following problems हमको कुछ प्रॉब्लम्स दी हुई है। इनमें पहले ही बोला है कि लीनियर इक्वेशन बनेगी। फाइंड their solution graphically मतलब उनके ग्राफिकली सॉल्यूशंस निकालने हैं। पहली कंडीशन पहले पहला क्वेश्चन देखो कैसे सॉल्व करेंगे इसको। पहले आपको स्टेटमेंट दिया हुआ है, ध्यान से स्टेटमेंट से हमें कहाँ तक पहुँचना है? इक्वेशंस तक। और इक्वेशंस तक कहाँ तक पहुँचना है? ग्राफ तक। और ग्राफ पे, ग्राफ से क्या होगा? ग्राफ जो निकल के आएँगे वहाँ से आपको सॉल्यूशन तक। मान लो एक एक लीनियर इक्वेशन ऐसे बनती है, एक ऐसे, जिस पॉइंट पे कट करते हैं उसके कोऑर्डिनेट आपकी जो एक्स और वाई की जो लेट करेंगे वैल्यू वह होगी। समझ में आ गई बात? स्टेटमेंट से पहले इक्वेशन तक पहुँचेंगे, इक्वेशन से ग्राफ बनाएँगे और ग्राफ से आंसर तक पहुँचेंगे। अभी तो इतना ही करना है। सबसे पहले स्टेटमेंट से इक्वेशन तक पहुँचते हैं, तो स्टार्ट करते हैं इक्वेशन से पहुँचना, इक्वेशन तक पहुँचना स्टेटमेंट से। क्या बोला है इसमें? इसमें बोला है टेन स्टूडेंट्स ऑफ class ten, मतलब class टेन के कितने बच्चे हैं? दस बच्चे हैं class टेन के। Took part in mathematics quiz, मतलब एक मैथ की क्विज होती है उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। याद रखना है कितने बच्चे हैं? दस बच्चे हैं class टेन के जो कि मैथ की क्विज में पार्ट करते हैं, पार्ट लेते हैं। If the number of girls is four more than the number of boys, find the number of boys. क्या निकालना है? नंबर ऑफ बॉयज निकालना है और नंबर ऑफ गर्ल्स निकालना है। तो यहाँ पे मैं लेट कर लेता हूँ, क्या लेट जो आपसे पूछा है, क्या पूछा है? नंबर ऑफ बॉयज मैं एक्स मान लेता हूँ, number of boys is equal to x. Similarly मैं यहाँ लिख सकता हूँ number of girls, number of girls कितनी मान लूँ? वाई मान लूँ, गर्ल्स वाई मान लेते हैं, ठीक है। तो बॉयज मान लेते हैं एक्स हैं और क्लास के अंदर गर्ल्स वाई हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे पहली कंडीशन से एक इक्वेशन बनाएँगे। बोला क्या है? दस स्टूडेंट टोटल, तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ एक्स प्लस में y is equal to ten, this is the equation number one. इसको क्या मैं एक इक्वेशन नंबर वन दे सकता हूँ? बिल्कुल दे सकता हूँ। इसके बाद में बोला है कि मैथ में, मैथ की एक क्विज होती है उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, लेकिन आके दिया हुआ है the number, if the number of girls is four more than the number of boys. मतलब क्या है इसका कि जो नंबर ऑफ गर्ल्स है ये एक्स और वाई को अभी हमें तराजू पे रखना है, इक्वल टू वाई। क्या मैं बराबर लिख सकता हूँ? नहीं लिख सकता। लेकिन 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 if the number of girls is four more than, मतलब नंबर ऑफ गर्ल्स जो है, जो नंबर ऑफ गर्ल्स है वाई, वो ऑलरेडी चार ज्यादा दी हुई है बॉयज से, तो क्या मुझे एक्स पे फोर को ऐड करना है कि वाई पे ऐड करना है? देखो इक्वल का मतलब है एक तरीके से तराजू। ऑलरेडी नंबर ऑफ गर्ल्स तो चार ज्यादा दी हुई है ना स्टेटमेंट में, तो मुझे बराबर करने के लिए बॉयज में ऐड करना पड़ेगा। आपको लगेगा ऐसे कि आपको आ, आपको यहाँ पे लगेगा ऐसे कि यहाँ पे आपको गर्ल्स में फोर ऐड करना पड़ेगा, लेकिन ध्यान से देखो बोला क्या है, if the number of girls is four more than, जो ये है नंबर ऑफ गर्ल्स वो ऑलरेडी चार ज़्यादा हैं, और इक्वल का साइन को सेटिस्फाई करने के लिए आपको यहाँ पे एक्स से प्लस करना पड़ेगा फोर, ना कि गर्ल्स के अंदर, क्योंकि गर्ल्स ऑलरेडी दी हुई है कि चार ज़्यादा है बॉयज़ से, तो यहाँ पे इक्वल करने के लिए यहाँ पे मुझे इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो ये दूसरी इक्वेशन निकल के आएगी। तो यहाँ पे दो इक्वेशन निकल के आ गई। पहली इक्वेशन क्या निकल के आई, x plus y is equal to ten, दूसरी इक्वेशन निकल के आई x plus four is equal to y. अब इन दोनों इक्वेशन से मुझे ग्राफ बनाना है, ग्राफ बना के मुझे आंसर निकालना है। तो यहाँ पे ग्राफ बनाते हैं। सबसे पहले हमें ग्राफ बनाने से पहले टेबल बनानी होगी, जो कि कैसे होगी, x plus y is equal to ten और दूसरी थी x plus four is equal to y. Clear हुई बात? अब इस, इस इक्वेशन वन से और इक्वेशन टू से ग्राफिकल जो टेबल, ग्राफ बनाने के लिए जो टेबल होती है वो बनानी होगी। तो यहाँ पे मैं बनाऊंगा फ्रॉम इक्वेशन वन, पहली इक्वेशन से जो मैं टेबल बनाऊंगा वो कुछ इस प्रकार होगी। यहाँ पे ऐसे इस तरीके से लिख लेता हूँ एक्स की वैल्यू, यहाँ लिख लेता हूँ वाई की वैल्यू। अब यहाँ पे मुझे इक्वेशन वन फ्रॉम वन ना, पहली इक्वेशन से बना रहे हैं, तो इक्वेशन वन को क्या मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, x is equal to ten minus y लिख सकता हूँ यहाँ पे। अब यहाँ पे मैं एक रैंडम वैल्यू अपनी तरफ से पुट करूंगा और मुझे कम से कम तीन कोऑर्डिनेट तो चाहिए ही चाहिए। मैं y की रैंडम वैल्यू अपनी तरफ से पुट करूंगा, मुझे x की वैल्यू मिल जाएगी। तो y की वैल्यू सबसे पहले मैंने पुट करी फाइव, कितनी फाइव पुट करी, और मुझे यहाँ पे क्या मिलेगा, x की वैल्यू टेन माइनस फाइव कितना आएगा, फाइव आएगा भाई। तो x की वैल्यू आई फाइव। सिमिलरली अगर मैं पुट करता हूँ यहाँ पे कितना, यहाँ पे y की जगह पुट करता हूँ मैं सिक्स, तो यहाँ पे मेरे पास में कितनी वैल्यू आएगी, दस में से छः गया तो चार। सिमिलरली मैं y की जगह पुट करता हूँ चार, तो x की वैल्यू आएगी सिक्स। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स आया, पहला कोऑर्डिनेट आया फाइव कोमा फाइव, दूसरा कोऑर्डिनेट आया फोर कोमा सिक्स, तीसरा कोऑर्डिनेट आया सिक्स कोमा फोर। तो यहाँ पे आपके तीन कोऑर्डिनेट्स निकल के आ गए हैं। उसके बाद में सेकंड इक्वेशन से, from second equation we have to draw a table, हमें एक टेबल बनानी है दूसरी इक्वेशन से भी, जो कि कुछ इस प्रकार होगी, एक्स वाई, और यहाँ पे तीन आपको कम से कम कोऑर्डिनेट्स निकालने ही निकालने हैं। तीन कोऑर्डिनेट्स हमको फाइंड आउट करने ही करने हैं। कैसे निकालेंगे ध्यान से देखो, यहाँ पे इक्वेशन लेनी है और इक्वेशन को लेने के बाद में आपको सिर्फ वैल्यू पुट करने कर देनी है। X plus four is equal to y, आप यहाँ पे x की वैल्यू पुट करो, यहाँ पे x की वैल्यू पुट करूंगा जीरो, तो y की वैल्यू फोर आएगी कि नहीं आएगी, बिल्कुल आएगी। सिमिलरली मैं x की वैल्यू यहाँ पे पुट करता हूँ कितनी, टू, या टू मत पुट करो, आप यहाँ पे माइनस में पुट करो, छोटी वैल्यू माइनस में पुट करो। तो मैं यहाँ पे माइनस फोर पुट करता हूँ, तो minus four plus four, y की वैल्यू कितनी आई, जीरो आएगी। तो मैं x की जगह यहाँ पे माइनस फोर पुट कर देता हूँ भाई, कर दिया, और y की वैल्यू क्या निकल के आई, जीरो निकल के आई। इसी तरीके से माइनस थ्री पुट करता हूँ मैं, x की जगह माइनस थ्री पुट किया तो माइनस थ्री प्लस फोर, तो कितना निकल के आया y की वैल्यू, वन निकल के आया। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स कितने आ गए, जीरो कॉमा फोर, Minus four comma zero and the third coordinate is minus three comma one. ये आपके कोऑर्डिनेट आ गए ग्राफ के, बस इनको जमाना है आपको। तो सबसे पहले फर्स्ट इक्वेशन को जमाते हैं, फिर सेकंड इक्वेशन को जमाएंगे। तो चलो लिखते हैं, पहली इक्वेशन को ड्रॉ करते हैं, फिर सेकंड इक्वेशन को ड्रॉ करेंगे, फिर हम यहाँ पे आंसर देखेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं स्ट्रेट लाइन बना देता हूँ आपके लिए। तो यहाँ पे मैं स्ट्रेट लाइन ले लेता हूँ इस ग्राफिकल पेपर में कि यहाँ पे हम मान लेते हैं इसको वाई एक्सिस, जो कि होगा आपका ये वाई एक्सिस मान लेते हैं, और ये आपका होगा वाई डैश, जिसमें नेगेटिव आपके नंबर्स आने वाले हैं। और इसको, इस लाइन को मान लेते हैं हम एक्स एक्सिस, इसको मान लेते हैं पॉजिटिव एक्स, इसको मान लेते हैं एक्स डैश, जिसमें आपके नेगेटिव आपके कोऑर्डिनेट्स आने वाले हैं। यहाँ पे वन टू थ्री में नंबर दे देता हूँ, यहाँ पे नंबर देता हूँ मैं पॉजिटिव में, भाई पॉजिटिव में जाएगा ना ऊपर की तरफ। ये आपका ओरिजिन है जीरो कॉमा जीरो, यहाँ से ऊपर जाते हैं तो क्या आता है आपका नेगेटिव पॉइंट आते हैं यहाँ पे, तो यहाँ, यहाँ पे पॉजिटिव आते हैं, सॉरी यहाँ पे लिखेंगे वन, यहाँ आएगा टू, यहाँ लिख सकते हो आप इसी तरीके से three four five and so on, ठीक है। सिमिलरली इसी तरीके से आप यहाँ पे आगे सिक्स भी दे सकते थे, सेवन भी दे सकते थे। सिमिलरली आपको यहाँ पे नेगेटिव में लिखना है minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, okay. Similar अब आप एक्स के कोऑर्डिनेट्स दे सकते हो। एक्स पे यहाँ पे क्या आएगा वन, यहाँ पे आएगा आपका पॉजिटिव टू, यहाँ आएगा थ्री, यहाँ आएगा फोर, यहाँ आएगा फाइव, यहाँ आएगा सिक्स, यहाँ आएगा सेवन और ये आ गया एट। इसी इस तरीके से आप इधर एक्स की वैल्यूज दे सकते हो, माइनस में आएंगे minus one, minus two, minus three, minus four, minus four के बाद में यहाँ पे minus five, minus six, minus seven और माइनस एट। क्लियर हुई बात? अब ये आपके कोऑर्डिनेट्स जमा देना है फॉर इक्वेशन वन, पहली इक्वेशन के लिए। तो मैं यहाँ पे दूसरा पेन यूज़ करता हूँ, कौन सा करूँ, कौन सा करूँ, ब्लू यूज़ कर लेता हूँ। ब्लू नहीं, ब्लू नहीं, ब्लैक यूज़ करते हैं। अब देखो कोऑर्डिनेट्स क्या क्या थे, पहले थे फाइव कोमा फाइव, तो फाइव कहाँ है, ये रहा, कोमा फाइव कहाँ है, वो रहा। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ, कैन आई, यस, यहाँ पे फाइव कोमा फाइव। दूसरा कोऑर्डिनेट क्या है भाई, four comma six, four comma six, यहाँ पे सिक्स मान लेते हैं, इसको सिक्स मान लेते हैं। फोर कोमा सिक्स कहाँ आएगा, यहाँ आएगा फोर कोमा सिक्स। क्लियर हुई बात? तो यहाँ पे आएगा आपका फोर कोमा सिक्स, ये आ गया आपका फाइव कोमा फाइव, ओके। उसके बाद क्या दे रखा है आपको सिक्स कोमा फोर, तो ये आ गया आपका सिक्स और ये आ गया आपका फोर। क्लियर हुई बात? यहाँ पे आएगा आपका सिक्स कोमा फोर, यहाँ पे लिख सकते हो सिक्स कोमा फोर।
सारे कोऑर्डिनेट्स जमा दिए, पहले इक्वेशन के बिल्कुल जमा दिए। दूसरी इक्वेशन मतलब ये तो हो गया पहली, पहले इक्वेशन का, यहाँ पे आप चाहो तो लाइन ड्रॉ कर सकते हो, मिला सकते हो इनको इस तरीके से, ठीक है। अभी दूसरी इक्वेशन ज़ीरो कॉमा फोर, तो यहाँ पे ज़ीरो और फोर कहाँ है, यहाँ है, ज़ीरो कॉमा फोर। क्लियर हुई बात? ये आपका ज़ीरो कॉमा फोर होगा, ज़ीरो फोर एक्स और फोर फोर वाई। उसके बाद में होगा आपका माइनस फोर कॉमा ज़ीरो, मतलब एक्स की वैल्यू क्या है, minus four, minus four comma zero, मतलब यहीं रहने वाली है ये वैल्यू। उसके बाद में नेक्स्ट कोऑर्डिनेट है minus three comma one, minus three comma one, ये वाली वैल्यू। क्लियर हुई बात? अब आपको कुछ नहीं करना, आपको कर देना है यहाँ पे इन दोनों को मिला देना है। ये स्ट्रेट लाइन बन रही है, बिल्कुल बन रही है, ओके, और ये स्ट्रेट लाइन बन रही है, बिल्कुल बन रही है। अब आप देखोगे कि किसी ना किसी पॉइंट पे ये कट कर रही होगी, जिस पॉइंट पे भी ये कट करेगी वो आपका क्या होगा, वो आपका आंसर होगा भाई, वो आपका क्या होगा, वो आपका आंसर होगा। क्लियर होगी बात? वो आपका आंसर होगा। तो किस तरीके से बनाना है ग्राफ, किस तरीके से आपको आंसर निकालना है। फॉर एग्जाम्पल ये किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे कट करता है, मान लो आगे जाके ये कट करता है एट कोमा ज़ीरो पे, तो एट कोमा एक एट कोमा थ्री पे कट करता है मान लेते हैं, या थ्री कोमा एट पे कट करता है, तो एक्स की जो वैल्यू हमने बॉयज़ की लेट की थी वो कितनी होगी, थ्री, और जो गर्ल्स की होगी वो आपकी एट होगी। इस तरीके से कुछ आपका आंसर आएगा। जिस पॉइंट पे एक लाइन कट करेगी वो आपका आंसर होगा। क्लियर हुई बात? आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिमिलरली यही क्वेश्चन आपको इस तरीके से दिया हुआ है। बोला है पांच पेंसिल, पांच पेंसिल दी हुई है, five pencil and the seven pen together, उनकी कॉस्ट कितनी है, रुपीज फिफ्टी। अगर पांच पेंसिल खरीदते हो और सात पेन खरीदते हो तो आपको पचास रुपए देने होते हैं। Whereas seven pencil and five pen together rupees forty six आपको देने होते हैं। Find the cost of one pencil and the one pen. तो लेट क्या करना है, यहाँ पे इक्वेशन बनानी है। सबसे पहले स्टेटमेंट से आपको इक्वेशन पे पहुंचना है और इक्वेशन से पहुंचना है ग्राफ पे और ग्राफ से पहुंचना है आंसर पे। क्लियर हुई बात? तो स्टेटमेंट से पहला स्टेप तो यही है कि स्टेटमेंट से आप इक्वेशन पे पहुंच पाओ। तो सबसे पहले स्टेटमेंट से इक्वेशन पे पहुंचते हैं। यहाँ पे आपसे पूछा है कि वन पेंसिल और वन पेन की कॉस्ट पता करो, तो जो पूछा होता है उसको ही आप लेट करते हो। तो यहाँ पे लेट किया मैंने, let the cost of, cost of one pencil is equal to x rupees मान लेता हूं। Similarly cost of one pen वाई रुपीज मान लेते हैं भाई, कितने वाई रुपीज मान लेते हैं। अब पहली कंडीशन बोली उन्होंने कि पाँच पेंसिल और सात पेन की कॉस्ट पचास रुपए आती है। तो यहाँ पे मैं पहली कंडीशन से लिख सकता हूँ फाइव इंटू एक्स प्लस में seven into Y is equal to fifty, exactly सही है, कोई गलत नहीं है। ये इक्वेशन वन बोल सकता हूँ, बिल्कुल बोल सकते हो। Seven pencil and five pen, seven pencil मतलब seven x plus five Y is equal to rupees कितना, फोर्टी सिक्स। तो यहाँ पे लिख सकते हो फोर्टी सिक्स रुपीज। तो दिस इज इक्वेशन टू। तो यहाँ पे कितने इक्वेशंस आपके सामने आ गई हैं, दो इक्वेशन आपके सामने आ गई है, जिसमें पेंसिल की कॉस्ट दे रखी है और आपको पेन की कॉस्ट दे रखी है और टोटल कॉस्ट दे रखी है दोनों की। तो यहाँ पे आपको नंबर ऑफ पेंसिल पेन करके आपने 50 पहले इक्वेशन निकाली, 46 सेकंड इक्वेशन निकाली। आपको निकालना है कि एक पेंसिल की कॉस्ट कितनी होगी और एक पेन की कॉस्ट कितनी होगी। क्लियर हुई बात कि एक पेंसिल की कॉस्ट क्या पड़ेगी और एक पेन की कॉस्ट क्या पड़ेगी, ये आपको निकालना है। तो ध्यान से मेरी बात ध्यान से सुनना, एक बात बड़े ध्यान से सुनना। अगर मैं इससे ग्राफ बनाता हूं और इससे ग्राफ बनाता हूं, इन दोनों से जो ग्राफ बनाता हूं वो ग्राफ किसी पॉइंट पे कट होगा, उस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट निकलेगा और वाई कोऑर्डिनेट निकलेगा। तो एक्स कोऑर्डिनेट का मतलब होगा क्या, पेंसिल की वैल्यू, और वाई कोऑर्डिनेट का मतलब होगा पेन कितने रुपए का है, पेन की वैल्यू। तो बात समझ में आ गई कि कुछ नहीं करना, अब आपको ग्राफ बनाना है। ग्राफ बना के बस जहां जिस पॉइंट पे कट करे उसकी एक्स और वाई के कोऑर्डिनेट की वैल्यू आपके आंसर होंगे। I hope you got the point, you can easily solve this question. Let's move further. आप इजीली कर लोगे इस क्वेश्चन को, एज इट इज है पिछले वाले की तरह। अब हम करते हैं सेकंड क्वेश्चन। इसके अंदर क्या बोला है, अब आ गया आपका जो मैंने कॉन्सेप्ट समझाया था कोफिशिएंट का। बोला है on the comparing the ratio A one ratio A two comma B one upon B two and C one upon C two, इनका रेशियो को कंपेयर करो, इनके रेशियोज को कंपेयर करो और फाइंड आउट द लाइन। आपको क्या करना है कि ये पैरेलल होगी, इंटरसेक्ट होगी या कोइंसिडेंट होगी, मतलब कि कोइंसाइड कर रही होगी, किस कंडीशन में होगी अगर इनसे ग्राफ। तो पहला तरीका है कि इससे और इससे ग्राफ बनाओ, मतलब इक्वेशन वन से और इक्वेशन टू से, इस इक्वेशन से आप ग्राफ बनाओ और इस इक्वेशन से अगर आप ग्राफ बनाओगे तो अगर ग्राफ एक दूसरे को कट कर रहे होंगे फिर बता देंगे कि ये इंटरसेक्टिंग है, पैरेलल होंगे तो पैरेलल। दूसरा तरीका है आप सिर्फ कंपेयर कर दो किन को, कॉफिशिएंट्स को। तो चलो कॉफिशिएंट को कंपेयर कर देते हैं भाई। क्या करना है यहाँ पे, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे A one upon A two लिखना है, जो कि कितना है आपका फाइव अपॉन में seven. B one upon B two लिखना है, साइन के साथ रखना है, तो minus four divided by six cut रहा है, फाइव सेवन से कटता नहीं है, फोर सिक्स से ये दोनों टू से कट रहे हैं, तो माइनस टू टू जा फोर और टू थ्री जा तो माइनस टू बाई थ्री आ रहा है। सिमिलरली अगर मैं C one divided by C two की बात करूँ तो यहाँ पे आएगा eight divided by minus nine जो कि कटता नहीं है तो एज इट इज रहेगा। तो यहाँ पे देखो ए वन ए टू की रेशियो की वैल्यू आई है five by seven B one B two की आई है माइनस टू बाई थ्री और सी वन सी टू की आई है एट बाई नाइन क्या तीनों इक्वल हैं? क्या दो इक्वल है? नहीं है। तो आप बोल सकते हो कि A one divided by A two is not equal to B one divided by B two is not equal to C one divided by C two तो ये कंडीशन क्या होती थी? इस कंडीशन में क्या होता था? मतलब तीनों ही इक्वल ना हो, इस कंडीशन में जो लाइन होती थी वो क्या होती थी? एक दूसरे को एक पॉइंट पे कट करती थी। तो ये कैसा, कैसी लाइन बनेगी इससे? वन सॉल्यूशन वाली। तो आप बोल सकते हो कि लाइन कैसी होंगी? इंटरसेक्टिंग लाइन। तो आप बोल सकते हो इंटरसेक्टिंग लाइन कैसी लाइन होगी? Intersecting, intersect at a point, जिसमें पहली कंडीशन दी हुई है ना इंटरसेक्ट एट अ पॉइंट, तो आप बोल सकते हो इंटरसेक्ट एट अ पॉइंट। ठीक है, तो कितने सॉल्यूशन होंगे? ओनली वन सॉल्यूशन। कितना सॉल्यूशन होगा? वन सॉल्यूशन यहाँ पे आपको मिलेगा। समझ में आ गई? इंटरसेक्ट करेगी एक पॉइंट पे और एक सॉल्यूशन होगा। ओके, कंसिस्टेंट होगा कि इनकंसिस्टेंट होगा? ऑफ कोर्स कंसिस्टेंट होंगे। ठीक है, तो आप बोल सकते हो this is consistent also, consistent भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें भी आपको सिर्फ क्या करना है, A one upon A two को देखना है, जो कि कितना है नाइन डिवाइडेड बाई एटीन, जिसको काटने के बाद में आता है यहाँ पे नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा eighteen. Similarly B one upon B two को देखते हैं, जो कि आता है आपका थ्री अपॉन में सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, वन बाई टू। उसके बाद अब हम C one upon C two को देखते हैं, जो कि होता है twelve divided by twenty four, काटने के बाद देखोगे वन बाई टू। तो यहाँ पे आपका क्या आ रहा है, A one divided by A two equal है B one divided by B two के, जो कि इक्वल है C one divided by C two के। तो तीनों के तीनों रेशियोज क्या हैं, इक्वल होंगे। अगर तीनों रेशियोज इक्वल हैं तो आंसर क्या होगा, व्हाट will the answer? तो ये होगा पैरेलल। इन्होंने बोला है तीन ऑप्शन में से कि पैरेलल होंगे या कोइंसाइड होंगे या इंटरसेक्ट करेंगे। तो आप मुझे बताओ पैरेलल होगा कि ये कोइंसाइड करेगा या फिर क्या होगा? तो ये कंडीशन होगी कि एक लाइन दूसरी लाइन के ही ऊपर है, जब तीनों रेशियो बराबर है तो एक लाइन दूसरी लाइन के जस्ट ऊपर है। तो आप बोल सकते हो कि this is the coincide condition, और ये कंसिस्टेंट भी बोले जाते हैं, कंसिस्टेंट हो गए। कितने सॉल्यूशन होंगे? इनफाइनाइट सॉल्यूशन, मैनी सॉल्यूशन, आप बोल सकते हो मैनी सॉल्यूशन, मैनी सॉल्यूशन या इनफाइनाइट सॉल्यूशन, क्योंकि एक लाइन दूसरी लाइन के ऊपर ही आ रही है, दैट इज इट.
थर्ड क्वेश्चन, इसमें भी आप निकाल सकते हो, बिल्कुल एज इट इज है, आपको खुद को निकालना है। पॉज द वीडियो, अपने आप करो इसको। अब आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। अब बोला इन्होंने, अब इन्होंने ये नहीं बोला कि बताओ कि इंटरसेक्ट करती है, पैरेलल है या फिर कोइंसाइड करती है। अब इन्होंने बोला है कि सिर्फ और सिर्फ ये बताओ कि कंसिस्टेंट है कि इनकंसिस्टेंट है, बस इतना बताना है कि क्या ये कंसिस्टेंट है, क्या ये इनकंसिस्टेंट है। कैसे निकालेंगे? सबसे पहले आपको निकालना होगा ए वन अपॉन में ए टू, जो कि कितना होगा थ्री डिवाइडेड बाई टू। अभी एक इंपॉर्टेंट चीज, चलो पहले मैं बता देता हूं आपको, एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए मैं आपको पहले ही बता देता हूं क्या है इन इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। इसको पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, मतलब ये जो फाइव है उसको शिफ्ट करके लिखना है, मतलब इक्वेशन को ऐसे लिखना है three x plus two y minus five is equal to zero. Similarly इस इक्वेशन को लिखना है आपको two x minus three y minus seven is equal to zero. ये पहली इक्वेशन हुई, ये सेकंड इक्वेशन हुई। अब हम इसको रेशियोज में लिखेंगे, तो यहाँ पे A one upon A two का रेशियो क्या आएगा बॉस? यहाँ पे आएगा थ्री डिवाइडेड बाई टू, कट रहा है नहीं कट रहा है। Similarly B one divided by B two का रेशियो क्या आएगा, यहाँ पे आएगा टू माइनस थ्री, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे C one divided by C two का रेशियो देखूं तो क्या आएगा, minus five divided by minus seven, जो कि माइनस तो चलो कट गया यहाँ पे। तो क्या एक भी इक्वल है? तो आप बोल सकते हो कि A one divided by A two is not equal to B one divided by B two is not equal to C one divided by C two, कि एक भी रेशियो बराबर नहीं है मेरे भाई, एक भी रेशियो बराबर नहीं है। तो ये कैसी कंडीशन है? ये कंडीशन है इंटरसेक्ट एट अ पॉइंट। तो कंसिस्टेंट होता है कि इनकंसिस्टेंट होता है? तो एक भी पॉइंट पे कट करे लाइन तो वो कंसिस्टेंट होती है। तो यहां लिखना है this is consistent condition. Consistent क्या है? कंसिस्टेंट कंडीशन है। लेट्स मूव फर्दर। यहाँ पे आपको दो इक्वेशंस दी हुई है, सिमिलरली आपको यहाँ पे यही करना है, two x minus three y minus eight is equal to zero. यहाँ पे लिखना है आपको four x minus six y minus nine is equal to zero. A one upon A two which is equal to two by four, इसको कट करेंगे तो वन बाई टू आएगा। सिमिलरली हम B one upon B two करेंगे जो कि आएगा आपका माइनस थ्री अपॉन में माइनस सिक्स, माइनस से माइनस कैंसिल, थ्री से सिक्स कैंसिल, तो वन बाई टू यहाँ पे आया। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो C one divided by C two जो कि आपका किसके इक्वल होगा, minus eight divided by minus nine, minus से माइनस कैंसिल, एट बाई नाइन। यहाँ पे आप देख पा रहे हो ए और बी तो इक्वल है लेकिन सी इक्वल नहीं है, मतलब कौन सी कंडीशन है, A one divided by A two is equal to B one divided by B two is not equal to C one divided by C two. तो ये इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, है ना, इस कंडीशन को बोलते हैं पैरेलल होना, कि एक लाइन दूसरी लाइन की क्या है, पैरेलल है। तो इसको कोइंसिडेंट या कंसिस्टेंट बोलते हैं कि इनकंसिस्टेंट बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं इनकंसिस्टेंट।
क्या बोलते हैं? Inconsistent. This is inconsistent condition. अब हम बात करते हैं तीसरी कंडीशन की। इसमें रेशियो देख के बच्चे डर जाते हैं, लेकिन डरना नहीं है। पहले इसको सही कंडीशन में लिख लेते हैं, मतलब स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेते हैं। Three x by two plus five by five y by three minus seven is equal to zero. This is the first equation. और सेकेंड इक्वेशन को मैं कैसे लिखूंगा? सेकेंड इक्वेशन को लिखूंगा यहाँ पे nine x minus ten y minus fourteen is equal to zero. This is second equation. अब हम बात करते हैं किसकी? A one upon A two की, कि ए वन और ए टू का रेशियो क्या होगा। यहां पे होगा three by two divided by nine. Clear हुई बात? अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे तो नीचे चला जाएगा आपका टू, तो यहां पे आएगा three divided by eighteen. Cut करोगे तो थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स एटीन, तो वन बाई सिक्स। अगर मैं B one by B two की बात करूं तो यहां पे रेशियो आएगा कुछ आपका five by three divided by minus ten. और इसको आगे मैं फर्दर मल्टीप्लाई और डिवीजन करूं तो five divided by minus thirty, तो यहां पे कट करने पे आएगा माइनस वन बाई सिक्स। ठीक है, उसके बाद में अगर मैं बात करूं नेक्स्ट, जो कि होगा आपका क्या होगा, C one upon C two, कितना आएगा यहाँ पे minus seven divided by minus four, fourteen. यहाँ पे माइनस से माइनस कैंसिल, सेवन टू जब फोर्टीन, तो वन अपॉन में टू। अब आप मुझे बताओ कि क्या ये इक्वल है? एक भी इक्वल है? नहीं है। आप बोलोगे one by six equal to one by, नहीं है, यहाँ पे माइनस है। तो कौन सी कंडीशन लिखी हुई है? A one upon A two is not equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two. मतलब कौन सी कंडीशन है? इसमें क्या होता है? इसमें एक पॉइंट पे कट करता है, तो कंसिस्टेंट होता है, बिल्कुल कंसिस्टेंट होता है। तो लिख सकते हो this is the consistent condition. ठीक है, अब हम बात करते हैं, ये आप खुद करोगे, ये भी आप खुद करोगे अपने आप, मैंने सारे क्वेश्चंस बता दिए। फोर्थ क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अब इन्होंने बोला है which of the following pair linear equation are consistent या inconsistent, if consistent then obtain the solution graphically. बोला है कि ये बताओ इनमें से कौन सा पेयर कंसिस्टेंट होगा और कौन सा पेयर इनकंसिस्टेंट होगा। अगर कंसिस्टेंट आ जाए तो उसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करो और एक्स और वाई की वैल्यू मतलब आंसर निकालो भाई। अब मैं आपको दोबारा समझा रहा हूँ कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट का मतलब। देखो, दो लाइनें या तो एक पॉइंट पे कट कर सकती है ग्राफ में, या एक भी पॉइंट पे कट नहीं कर सकती, या फिर एक दूसरे के ऊपर हो सकती हैं। तो अब यहाँ पे जो भी कंडीशन में टच कर रही है ना, एक तो ये कंडीशन और एक ये कंडीशन एक दूसरे को टच कर रही है, उस कंडीशन को क्या बोला जाता है? कंसिस्टेंट कंडीशन बोला जाता है। This is consistent, this is also consistent condition. लेकिन जब पैरेलल होती है, जब एक भी पॉइंट पे टच नहीं कर रही, उस कंडीशन को इनकंसिस्टेंट कंडीशन बोलते हैं। तो कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट में समझ आया डिफरेंस।
कंसिस्टेंट में किसी पॉइंट पे टच करेगी तो वहाँ पे कोई ना कोई कोऑर्डिनेट निकल के आएगा और वही होगा उस इन इक्वेशंस का सॉल्यूशन। यहाँ पे बोलोगे कि सर यहाँ पे तो बहुत ही सारे पॉइंट्स निकल के आएँगे, तो यहाँ पे कितने सॉल्यूशन आएँगे, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो देखते हैं यहाँ पे कि ये दोनों इक्वेशन कंसिस्टेंट है कि इनकंसिस्टेंट है। लेट्स फाइंड आउट। सबसे पहले फर्स्ट इक्वेशन को देख लेते हैं। यहाँ पे मैं एक दो ही करके दिखाऊँगा, बाकी आप अपने आप कर लोगे। बहुत ईजी है, ग्राफ बनाना भी सीख गए, कंसिस्टेंट क्या होता है वो समझना जरूरी है। कैसे पता करेंगे, ये वाले फर्स्ट इक्वेशन को कर लेते हैं या फिर ये थर्ड इक्वेशन को कर लेते हैं, ठीक है। थर्ड को कर लो, फर्स्ट को कर लो, जो आपको अच्छा लगे वो कर लो। मैं इसको कर रहा हूँ, two x plus y minus six, यहाँ पे लिख लेते हैं सेकंड थर्ड जो भी है, two x plus y minus six is equal to zero, this is the first equation. और four x minus two y, four x minus two y minus four is equal to zero, this is the second equation. यहाँ पे आपको a one upon a two निकालना है, वही करना है स्टार्टिंग में। तो a one upon a two मतलब क्या होगा, टू डिवाइडेड बाई फोर, इसको काटोगे टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो वन रेशियो टू आएगा। B B one by B two जो कि इक्वल होगा किसके, वन अपॉन में माइनस टू के, यहाँ पे आएगा minus one by two. Similarly अगर मैं नेक्स्ट देखूँ C one upon C two तो क्या आएगा यहाँ पे, minus six divided by minus four, minus से माइनस कैंसिल, टू थ्री जा टू टू जा, तो यहाँ पे आएगा थ्री बाई टू, वो भी पॉजिटिव में। तो यहाँ पे तीनों इक्वल हैं, आप बोलोगे वन बाई टू इक्वल है, नहीं है, यहाँ पे माइनस है वन बाई टू, यहाँ पे प्लस है। तो ये कौन सी कंडीशन आ गई, यहाँ पे आ गई A one by A two, A one by A two is not equal to B one by B two is not equal to C one by C two. Clear होगी बात। अब ये जो होगा ये कंडीशन किसके लिए होती है, जब लाइन क्या हो किसी एक पॉइंट पे कट कर रही हो। तो जब एक पॉइंट पे कट करती है तो कंसिस्टेंट होती है कि इनकंसिस्टेंट होती है, तो ये है कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंट। समझ में आ गई। अब इन्होंने बोला है कि अगर कंसिस्टेंट है ना भाई तो ग्राफिकली उनको रिप्रेजेंट करो और आंसर भी बताओ। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ इससे ग्राफ बनाना है, एक लाइन बनानी है, इससे ग्राफ पे एक लाइन बनानी है, वो लाइन किसी न किसी पॉइंट पे कट करेगी, उसके जिस पॉइंट पे कट करेगी उसके एक्स और वाई कोऑर्डिनेट आपको बता देना है, दैट्स इट। अब हम बात कर लेते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की। ये आपका एक स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट से आपको इक्वेशन बनाना है, इक्वेशन बनाने के बाद इसको सॉल्व करना है। देखो कैसे बोला है कि half the perimeter of a rectangular garden whose length is 4 meter more than its width is 36, find the dimension of the garden. मतलब गार्डन कैसा है, गार्डन है रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगल जैसा गार्डन है भाई, ऐसा है, ठीक है। तो इसकी लेंथ मान लेता हूं मैं, पता नहीं है तो इसकी लेंथ इस तरीके से विड्थ और लेंथ मान लेता हूं थोड़ी देर के लिए, इसको एक्स मीटर या सेंटी, सेंटीमीटर मान लेते हैं और इसको मान लेते हैं वाई।
सेंटीमीटर। अब ध्यान से सुनना, आगे बोला है half the perimeter of a rectangular garden whose length is four more than its width. ये तो एक एक इक्वेशन बनाने का मामला आ गया। तो मैं यहाँ पे मान लेता हूँ, लेट कर लेता हूँ, let length is x centimetre और विड्थ is Y centimetre थोड़ी देर के लिए। तो ये पहली एक एक इक्वेशन इस स्टेटमेंट से बन जाने वाली है। क्या बोला? Length is four more than its width, मतलब लेंथ एक्स को माना हमने और विड्थ माना वाई को, तो बराबर लिख सकता हूँ? नहीं लिख सकता। बोला क्या है कि लेंथ ऑलरेडी चार मीटर ज्यादा है, है ना, मीटर है, सेंटीमीटर नहीं मीटर, मीटर। तो लेंथ जो है वो और चार मीटर ज्यादा है, तो मुझे विड्थ में चार ऐड करना पड़ेगा बराबर लिखने के लिए। तो मैं यहाँ पे विड्थ में देखो लेंथ ऑलरेडी ज्यादा है, जो एक्स है ना वो चार मीटर ऑलरेडी ज्यादा है, length is four metre more than its width, already condition दे रखी है। तो एक्स जो है वो चार मीटर पहले ज्यादा है, तो बराबर लिखने के लिए मुझे वाई में फोर ऐड करना पड़ेगा ना। तो एक इक्वेशन तो यहां से आ गई, x is equal to y plus में फोर। बात आ गई समझ में? This is the first equation. आगे बोला है half the perimeter of a rectangular garden is 36 metre, है ना। देखो इतनी दूर जाके बोला है, इसका मतलब है पैरामीटर क्या होता है, what is the perimeter of a rectangle. Perimeter हमको पता है कि पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगल होता है two divide two into L plus B, ठीक है। लेकिन उन्होंने बोला हाफ द पैरामीटर, मतलब डिवाइडेड बाई टू, टू से टू कैंसिल, तो पैरामीटर का आधा क्या होता है एल प्लस बी। तो उन्होंने बोला कि ये कितना है पैरामीटर, पैरामीटर का आधा कितना है 36। तो क्या मैं यहाँ पे x लेंथ प्लस पे y को क्या लिख सकता हूँ, 36 लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकते हो। ये आपका क्या आ गया, दूसरी इक्वेशन आ गई। तो बेसिक चीज तो क्या है, स्टेटमेंट से इक्वेशन बनाना ही सबसे मेजर चीज है इस चैप्टर में। अब तो आप इजीली ग्राफ भी बना सकते हो, ग्राफ जिस पॉइंट पे कट करेंगे उसकी कोऑर्डिनेट्स को आप एक्स और वाई की वैल्यू निकाल सकते हो, तो इसको आप इजीली कर लोगे। Let's move further. Next sixth question दे रखा है आपको, वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। क्या बोला है, गिवन द लीनियर इक्वेशन, एक आपको लीनियर इक्वेशन दी हुई है, ध्यान से देखना है इस क्वेश्चन को क्या बोलना है। Given the linear equation is two x plus three y minus eight, write the another linear equation in two variable. आपको खुद की तरफ से एक और लिखनी है equation such that the geometrical representation of the pair formed is, हाँ, इंटरसेक्टिंग लाइन। पहली कंडीशन में होना चाहिए कि एक ऐसा पेयर लिखो इसके लिए कि पहले के लिए तो इंटरसेक्टिंग लाइन बने, दूसरे के लिए पैरेलल लाइन बने और तीसरे के लिए कोइंसिडेंट हो, मतलब कि एक के ऊपर एक लाइन बने। तो कैसे कोइंसाइड कर जाए, मतलब एक दूसरे के ऊपर ही पड़े हुई हो लाइन। तो इस तरीके से आपको तीन, अ, पेयर बनाने हैं, एक, एक ऑलरेडी आपको दिया हुआ है, तो कैसे बनाएंगे देखो बहुत इजी है। पहला कंडीशन हम करते हैं इंटरसेक्टिंग लाइन, तो उसके लिए एक इक्वेशन आपको दी हुई है two x plus three y Minus eight is equal to zero. आपको दूसरी खुद लेनी है। और इंटरसेक्टिंग लाइन का क्या कंडीशन होता है कि a one upon a two equal नहीं होना चाहिए b one upon b two के। तो यही करना है आपको कि जो दूसरी बनाओगे उसका रेशियो इक्वल नहीं आना चाहिए। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, कुछ भी रैंडमली आप कुछ भी लिख सकते हो, ए बी सी की जगह कॉफिशिएंट कुछ भी ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ले लिया, यहाँ पे फाइव एक्स लिख दिया, क्लियर हुई बात। प्लस में यहाँ पे लिख दिया मैंने टेन वाई माइनस प्लस में three is equal to zero लिख दिया। तो आप यहाँ पे रेशियो देखो कितना आएगा, ए वन और ए टू का रेशियो कितना आएगा, यहाँ पे आएगा two by five is not equal to b one और बी टू का थ्री बाई टेन नहीं है ना इक्वल। तो यही तो होती है क्या इंटरसेक्टिंग लाइन का कंडीशन। तो ये एक मैंने मेरी तरफ से लिखी लाइन जो कि इंटरसेक्ट कर रही होगी, पहला आ गया। दूसरे में बोला है कि पैरेलल होनी चाहिए, ऐसा पेयर लो। तो देखो पैरेलल के लिए कैसे लेंगे दूसरी अपनी तरफ से। पैरेलल की कंडीशन क्या होती है, पैरेलल की कंडीशन होती है कि ए और बी तो बराबर हो लेकिन सी बराबर ना हो। ये थोड़ा सा आपको कंफ्यूज कर सकता है। तो आपको पता है कि पैरेलल कंडीशन होती है a one upon a two should be equal to b1 upon b2 but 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 should not be equal to c1 upon c2। मतलब a और b तो इक्वल हो लेकिन c equal ना हो। तो यहाँ पे किस तरीके से आपको लिखना है, देखो बहुत इजी है। यहाँ पे आपको लिखना है कि आ, इस तरीके से लिखना है। मान लो पहली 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 जो रेशियो आई वो इस तरीके से आई कि यहाँ पे आपने लिख दिया फोर एक्स, अपनी मर्जी से लिखना है, you have to use your own I Q. Four x plus में सिक्स वाई यहाँ पे लिखा मैंने, और जो आपका नेक्स्ट आना चाहिए वो इक्वल नहीं आना चाहिए। यहाँ पे देखो टू बाई फोर मतलब one by two, one by two, और यहाँ पे आप लिख दो five plus five is equal to zero. अब आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे a one divided by a two का जो रेशियो आएगा, a one divided by a two का जो रेशियो आएगा वो आएगा टू डिवाइडेड बाई फोर, जो कि कितना होता है वन बाई टू। सिमिलरली आप b one upon b two का जो रेशियो देखोगे वो आएगा यहाँ पे थ्री बाई सिक्स, जो कि होगा आपका one by two. Similarly c one upon c two का जो रेशियो आएगा वो आएगा माइनस एट बाई फाइव, जो कि कटेगा ही नहीं, जो कि माइनस एट बाई फाइव ही रहेगा। तो यहाँ पे क्या आया, ये दोनों तो इक्वल हैं लेकिन सी इक्वल नहीं है। तो ये आपने रैंडमली एक पैरेलल के लिए कंडीशन भी ले ली। अब हम बात कर लेते हैं कि सबके लिए आना चाहिए, मतलब कोइंसिडेंट हो, मतलब कोइंसाइड कर रही हो, उसके लिए क्या कंडीशन होती है भाई, कोइंसाइड करे उसके लिए क्या कंडीशन होती है, उसके लिए इक्वेशन कैसी लेनी होती है। वहाँ पे जो रेशियो आने चाहिए कॉफिशिएंट्स के, वो आने चाहिए कि तीनों ही बराबर हो, ए बी और सी, मतलब ये तीसरा, मतलब A one B one C one तीनों के रेशियोज बराबर आने चाहिए। तो कैसे लेंगे, यहाँ पे वही ले लो, फोर एक्स यहाँ पे ले लो, प्लस में प्लस में यहाँ पे आप ले सकते हो सिक्स वाई और एट का दुगना क्या होता है? सिक्सटीन तो यहाँ पे ले लो minus sixteen is equal to zero. अब देखो a one upon a two करके देखो तो कितना आता है? टू बाई फोर, जो कि किसके इक्वल होता है? वन बाई टू के। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे b one upon b two करता हूँ तो कितना आता है? थ्री बाई सिक्स, जो कि इक्वल किसके होता है? वन बाई टू के। सिमिलरली अगर मैं c one upon c two करता हूँ तो किसके इक्वल आता है? Minus eight divided minus sixteen, जो कि होता है वन बाई टू के। तो क्या यहाँ पे a one upon a two, b one upon b two, c one upon c two equal नहीं आ रहा? बिल्कुल आ रहा है। तो ये कौन सी कंडीशन है? कोइंसाइड करने वाली है, कंसिस्टेंट कंडीशन है। I hope you got the point. This is the seventh question. इसमें बोला है draw the draw the graph of the equation. आपको एक इक्वेशन दी हुई है और दूसरी इक्वेशन भी आपको दे दी हुई है। Determine the coordinates of the vertices triangle formed by these lines and the x axis and the shade the triangular region. ये हम करेंगे अच्छे से, देखो कैसे करना है, ध्यान से देखना। यहाँ पे आपको इक्वेशंस दे दी और बोला है कि इससे ग्राफ बनाओ, और ग्राफ बनाने के बाद में एक ट्रायंगल जैसा बनेगा एक्स एक्सिस के ऊपर, उसको आप शेडेड कर दो। चलो लेट्स सॉल्व दिस. सबसे पहले मैं यहाँ पे टेबल बना देता हूँ, वही है ना, टेबल बना देते हैं। तो यहाँ पे x माइनस वाई प्लस में one is equal to zero, जिसको लिख सकते हैं कुछ इस तरीके से कि x is equal to y minus one. इससे टेबल बनेगी कुछ आपकी x और y की टर्म में कुछ ऐसी, x एंड y। यहाँ पे y की जगह आप पुट कर दो वैल्यू, आपको x, x की वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ पे मैंने वन पुट करी, y की जगह मैंने वन पुट करी तो x की वैल्यू है जीरो। मैंने y की जगह टू पुट करी तो मेरे पास में वन वैल्यू आई। यहाँ पे थ्री पुट करी y की जगह तो थ्री माइनस वन यहाँ पे टू वैल्यू, तो मेरे पास में कोऑर्डिनेट आएगा जीरो कॉमा वन और one comma two and two comma three. तीन कोऑर्डिनेट्स मेरे पास में फर्स्ट इक्वेशन से आ गए। सिमिलरली यहाँ पे सेकंड इक्वेशन से भी आपको निकालना है, तो सेकंड इक्वेशन थोड़ी सी आपको कॉम्प्लिकेटेड लग सकती है, लेकिन डरना नहीं है। यहाँ पे लिखा हुआ है second equation three x plus में two y minus twelve is equal to zero, और या तो x को इस तरफ रखो, चाहो तो y को इस तरफ रखो, और बाकी सबको आप राइट हैंड साइड फेंक दो। तो मैंने x को रखा तो बाकी की सारी चीजें इधर चल जाएंगी, तो x is equal to यहां पे आएगा आपका twelve minus two y divided by three. समझ में आ गई? अब आप यहाँ पे y की जगह वैल्यू पुट करोगे अपनी तरफ से और x की वैल्यू आपको मिलेगी। क्लियर हुई ना बात? आप y की वैल्यू खुद पुट करोगे और x की वैल्यू आपको आंसर में मिलेगी। तो यहाँ पे x और y, यहाँ पे y की जगह पुट करो। देखो सबसे पहले क्या पुट करें, सबसे पहले पुट करते हैं हम यहाँ पे थ्री, ठीक है, थ्री पुट करते हैं। तो यहाँ पे y की जगह मैंने थ्री पुट किया तो थ्री टू जा सिक्स, बारह में से छह गए तो छह, छह, छह को तीन से डिवाइड किया तो टू, x की वैल्यू क्या आई टू। अभी देखो यार, मैं ये तो अज्यूम करके चल रहा हूँ, इतना सा तो कैलकुलेशन आप कर ही दोगे, है ना, ये तो मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ, प्लीज इतना सा तो कर ही दोगे।
उसके बाद में मैं यहाँ पे y की जगह मैंने पुट किया यहाँ पे कितना? सिक्स पुट कर दूँ, है ना? Y की जगह सिक्स पुट कर दूँ। Y की जगह मैं यहाँ पे सिक्स पुट करता हूँ। Y की जगह जैसे ही मैंने सिक्स पुट किया तो यहाँ पे आएगा ज़ीरो। कितना आएगा? ज़ीरो। सिमिलरली मैंने यहाँ पे फोर पुट किया, y की जगह मैंने फोर पुट किया तो फोर टू जा एट, बारह में से सॉरी फोर नहीं करना, जो कि कटे ऐसा कुछ पुट करना है यार हमको, ठीक है। Y की जगह आप ज़ीरो पुट कर दो, y की जगह ज़ीरो पुट करोगे तो यहाँ पे बनेगा बारह अपॉन में तीन, तो जो क्या आएगा फोर के इक्वल। तो अब आपके पास में दूसरी इक्वेशन के भी कोऑर्डिनेट आ गए, कितने आए? Two comma three, zero comma six and four comma zero, ये आपके कोऑर्डिनेट आ गए। कुछ नहीं करना, कुछ भी नहीं करना, इनको सिर्फ आपको जमा देना है। किस पे? ग्राफ पे जमा देना है। तो यहाँ पे मैं एक रफ ग्राफ बना रहा हूँ, ठीक है, एक एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। तो ये मैंने आपका एक ग्राफ ले लिया है। अब पहली इक्वेशन के कोऑर्डिनेट्स को यहाँ पे जमाना है, तो पहली इक्वेशन के कोऑर्डिनेट है जीरो कॉमा वन और वन कॉमा टू। तो जीरो कॉमा वन कहाँ आएगा? जीरो कॉमा वन आएगा आपका। देखो जीरो कॉमा वन मतलब एक्स की वैल्यू जीरो हो, ये वाई वाई आपका है zero comma one, one y के लिए और इसके लिए let me change the colour of marker, okay. तो यहाँ पे आएगा आपका जीरो कॉमा वन, ये वाला जो पॉइंट होगा वो होगा आपका जीरो कॉमा वन। क्यों? एक्स के लिए जीरो यहाँ होगा और वाई के लिए वन यहाँ होगा, तो इसको बोल सकते हैं जीरो कॉमा वन। कोऑर्डिनेट की वैल्यू होगी जीरो कॉमा वन, ये इसी कोऑर्डिनेट की होगी। उसके बाद दूसरा कोऑर्डिनेट क्या है बॉस? दूसरा कोऑर्डिनेट है वन कॉमा टू, एक्स के लिए वन और इसके लिए टू, कहाँ पे आएगा? यहाँ पे आएगा, तो इसको बोल सकते हैं वन कॉमा टू। उसके बाद में नेक्स्ट क्या है आपका कोऑर्डिनेट? टू कॉमा थ्री, ये आपका टू और थ्री कहाँ आएगा? यहाँ आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आएगा two comma three, two comma three, this point is two comma three. Okay, yes okay. अब यहाँ पे ध्यान से एक चीज देखनी है, कौन सी चीज देखनी है? अब आपको दूसरी लाइन भी बनानी है। दूसरी लाइन के लिए टू कॉमा थ्री सबसे पहले कोऑर्डिनेट लेना है आपको, तो यहाँ पे लेना है टू कॉमा थ्री, तो टू कॉमा थ्री, थ्री आएगा कहाँ पे? यहाँ पे, टू यहाँ पे आएगा। देखो पहले मैं इसको स्ट्रेट लाइन में बना लूँ, इसको स्ट्रेट लाइन, देखो ये एक लाइन ड्रॉ हो चुकी है, इसीलिए इसको लीनियर इक्वेशन बोलते हैं। Let me change the colour, अब मैं कलर चेंज करके आपको दिखाऊंगा थोड़ा सा, तो आपको ध्यान रखना है कौन सा कलर ले, कौन सा कलर ले, हाँ ये वाला ले लेते हैं, ये वाला, ठीक है। अब जो दूसरी इक्वेशन होगी उसमें क्या था, दूसरी का पहला कोऑर्डिनेट क्या था आपका two comma three, two x के लिए और थ्री इसके लिए, तो कहाँ आएगा? यहाँ पे आएगा टू कॉमा थ्री, ठीक है, two comma three, this as it is point, exactly same point two comma three.
टू कोमा थ्री और उसके बाद में कोऑर्डिनेट क्या है? ज़ीरो कॉमा सिक्स मतलब y की वैल्यू आपको सिक्स लेनी है। ज़ीरो x की वैल्यू और सिक्स यहाँ पे। This point is called the zero comma six point ठीक है? This point is called the zero comma six point okay this point is two comma three as it is उसके बाद में तीसरा कोऑर्डिनेट क्या है? फोर कोमा ज़ीरो मतलब x की value four this point is called the four comma zero अब आपको क्या करना है? मिला देना है। इन तीनों पॉइंट्स को मिला देना है। स्ट्रेट लाइन इससे भी बनेगी। इसको इससे ज्वाइन करो, इसको इससे ज्वाइन करो और सीधा स्ट्रेट इधर खींच दो। अब उन्होंने क्या बोला है? उन्होंने बोला है कि जो आपका एक ट्रायंगल निकल के आएगा ना, उस ट्रायंगल को ही आपको क्या करना है, बताना है। तो देखो कौन सा ट्रायंगल निकल के आया है, ये मैं शेड कर रहा हूँ। ये एक ट्रायंगल निकल के आया है जो कि किस एक्सिस पे है? एक्स एक्सिस का एक ट्रायंगल आपके सामने है। ये आपका एक्स एक्सिस पे रखा हुआ ट्रायंगल है। क्लियर हुई बात? ये आपका एक्स एक्सिस पे रखा हुआ एक ट्रायंगल है। अब ध्यान से एक चीज और देखनी है। यहाँ पे उन्होंने बोला है कि जो ट्रायंगल के वर्टिसेस है ना, उन वर्टिसेस के आप मुझे कोऑर्डिनेट्स बताओ। तो यहाँ पे पहला कोऑर्डिनेट होगा, यहाँ पे इस कोऑर्डिनेट को देखो तो क्या होगा, माइनस वन कॉमा ज़ीरो, ये होगा आपका टू कॉमा थ्री और ये होगा आपका फोर कॉमा ज़ीरो। तो यहाँ पे तीन वर्टिसेस के तीन कोऑर्डिनेट्स निकल के आगे। इसको नाम दे दूं ए, इसको नाम दे दूं बी, इसको नाम दे दूं सी, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका ट्रायंगल हुआ, ये आपका वर्टिसेस हुए। बात आ गई समझ में? वेरी इजी। ये आपका 3.2 खत्म हुआ। आई होप आपको एक एक चीज समझ आई होगी। कोई भी क्वेश्चन नहीं समझ आया आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो अभी भी। और कोई भी किसी भी क्वेश्चन में किसी तरीके का डाउट है प्लीज आप कमेंट बॉक्स में लिखो यार, है ना। और चैनल को इतनी, अ, मैं एफर्ट्स डाल रहा हूँ, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो अच्छा नहीं लगता ना, दिल से बुरा लगता है।